Hello everyone, welcome back to GDC eTUTOR YouTube channel. जी हाँ, एग्जिट एग्जाम बहुत ही करीब आ चुका है और हर दिन आपको यहाँ पर प्रिपरेशन करना है, हर दिन आपको मेहनत करना है, जी तोड़ मेहनत करेंगे तब जाकर आपको सक्सेस जरूर से मिलेगा। चलिए, आसान तरीका और बेहतरीन परिणाम इस सीरीज़ में आज देखते हैं फार्मेसी लॉ एंड एथिक्स का पार्ट थ्री। इसके पहले आपने पार्ट वन, पार्ट टू देख ही लिया है और नहीं देखा है तो इसका आपको यहाँ पर एंड टाइम में जब ये वीडियो एंड होगी तो आपको इसका सजेशन मिल जाएगा, आप जाकर उसे भी चेक करना, इनके क्वेश्चंस भी जाकर ज़रूर से सॉल्व करना, साथ ही साथ इस पूरे सीरीज़ को अपने फ्रेंड सर्कल में सर्कुलेट करना, क्योंकि उनके लिए भी ये इंपॉर्टेंट वीडियो बन सकता है, उनके लिए भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं, जिससे वो प्रैक्टिस करके एक अच्छा खासा स्कोर अपने लिए ला सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन का। इसमें अपन यहाँ पर 20 MCQs with the proper explanation देखने जा रहे हैं, जिसमें मेनली अपन NDPS act cover up करने जाएंगे। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following is not the body of administrative bodies of Drug and Cosmetic Act. देखिए कुछ मिक्सिंग सब्जेक्ट्स भी, कुछ मिक्सिंग टॉपिक्स भी रहेंगे। ड्रग एंड कॉस्मेटिक तो है ही, साथ ही साथ एनडीपीएस, मैक्सिमम आपको एनडीपीएस के क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलते हैं। चलिए क्या क्या इनमें से आपको बोला गया है, कौन सा इनमें से एडवाइजरी बॉडी नहीं है, अच्छा एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी इसमें से कौन सा नहीं है। देखिएगा डीएनसी एक्ट की बात करते हैं तो तीन बॉडीज से मिलकर बनता है ये, तीन, तीन इसके बॉडीज रहेंगे एडमिनिस्ट्रेशन में। पहला तो एडवाइजरी बॉडी रहता है, दूसरा आ जाएगा यहाँ पर आपका एनालिटिकल बॉडी, और तीसरा आता है एग्जीक्यूटिव बॉडी। इनका काम है एडवाइस देने का, एनालिटिकल काम है एनालाइज करने का, ड्रग सैंपल को एनालाइज करेंगे, और एग्जीक्यूटिव का काम है जो, जो भी इनके द्वारा नियम बनाए गए हैं उन्हें एग्जीक्यूट करने का, फील्ड लेवल पर ऑपरेट करने का, जैसे ड्रग इंस्पेक्टर आते हैं, लाइसेंसिंग अथॉरिटी आती है। चलिए यहाँ पर बात करें एडवाइजरी बॉडी, हाँ जी बिल्कुल आ रहा है, डीटीए भी आ रहा है। एनालिटिकल बॉडी की बात करें सीडीआरआई लखनऊ आ रहा है, एनालिस्ट आ रहे हैं आपके। एग्जीक्यूटिव बॉडी की बात करते हैं तो ड्रग इंस्पेक्टर आएगा, कस्टम ऑफिसर आएगा, यहाँ पर आपको जो लाइसेंस दे रहा है लाइसेंसिंग अथॉरिटी आएगा। लेकिन इलेक्टेड की बात करें नहीं, इलेक्टेड बॉडीज यहाँ पर नहीं रहती, तो आपको एक्सेप्शनल केस निकालने बोला था, तो correct answer option number D यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who is the chairman of the DTAB? ठीक है, DTAB Drug Technical Advisory Board, इसका चेयरमैन किसे बनाते हैं? President of the PCI Pharmacy Council of India को, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर जो रहते हैं वही रहते हैं, या Director General of Health Service DGHS के नाम से जानते हैं, डीजीएचएस के नाम से जाना जाएगा, या ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया। चलो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या निकलेगा जी, इनके क्या हो रहे हैं, एक्स ऑफिशियो मेंबर हैं ये, डीटीएबी के एक्स ऑफिशियो मेंबर हैं। कितने होते हैं कुल मिलाकर? आठ एक्स ऑफिशियो मेंबर होते हैं, पांच इलेक्टेड होते हैं और पांच नॉमिनेटेड होते हैं। कुल मिलाकर अठारह मेंबर। और इसमें बात करें तो एक्स ऑफिसो में जो director general of health service है, इसे ही इनका चेयरमैन भी बनाया जाता है। ध्यान से सुनेंगे जी, यही जो इनके पर्सन है, यही जो इनके मेंबर हैं, यही इनके चेयरमैन के तौर पर भी काम करते हैं। देख लेना कुल मिलाकर आठ यहाँ पर एक्स ऑफिसर मेंबर, पाँच नॉमिनेटेड और पाँच इलेक्टेड मेंबर्स। मेंबर्स बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। When did the NDPS Act, Narcotic Drug and Psychotropic Substance Act 1985 came into force? Force में कब आया जी? 1985 हिंट दे दिया। चलो यहाँ पर देखते हुए चलना, कहाँ पर आ रहा है? पहला तो 1986 कट कर दो, 86 कट कर दो, 14 नवंबर 1985 एंड 23 ऑफ अप्रैल 1985। यहाँ पर करेक्ट आंसर आपको निकालना है। तो देखिएगा कैसे याद करना है यहाँ पर चिल्ड्रंस डे के तौर पर, ठीक है, फोर्टीन नवंबर, ठीक है, चौदह नवंबर क्या होता है जी? चिल्ड्रंस डे होता है। तो चिल्ड्रंस डे और 1985 ये आ जाएगा आपका क्या? Narcotic drug and psychotropic substance. इस दिन इनके नियम भारत देश में लागू हुए एक्सेप्ट जम्मू एंड कश्मीर। चलो ये देख लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंट्रा यूटेराइन डिवाइस, ठीक है, इंट्रा यूटेराइन डिवाइस, इसका टेस्टिंग कहाँ पर होता है, कौन से टेस्टिंग लेबोरेटरी में? सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कसौली में, सीआरआई कसौली बोला जाएगा, CRI Kasauli. Central drug testing laboratory C CDTL Thane की बात करते हैं। Central drug laboratory CDL, CDL Kolkata में होता है। इंडियन फार्माकोपियल लेबोरेटरी गाजियाबाद, यहाँ पर बात करते हैं मेडिकल डिवाइस एक हिसाब से हो रहा है, तो इनका यूज, इनका एनालिसिस मेनली कहाँ पर होता है? थाने में। कहाँ पर होता है जी? थाने, ठीक है, सेंट्रल ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरी। और इसके बाद जो एक्सप्लेनेशन आपको दिखाने जा रहा हूँ उसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना, कौन से टेस्टिंग लेबोरेटरी में किस चीज़ का टेस्ट होता है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं इस पोर्शन से। फिर देखते हैं डाइएसिटाइल मॉर्फिन की बात करो, is also known as diacetyl morphine, ये क्या होता है, इसे क्या बोलते हैं, कहाँ से ऑब्टेन किया जाता है बताएंगे। पहला बोला गांजा, फिर बात करते हैं हेरोइन, चरस की बात करें एंड कोकेन की बात करते हैं। चलो सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ, मॉर्फिन ऑब्टेन किया जाता है ओपियम से, ओपियम पापावर सोमनीफेरम या ओपियम पॉपी से, ओपियम पॉपी स्ट्रॉ से इसे ऑब्टेन किया जाता है। अब ओपियम से और कौन-कौन सी चीज़ें ऑब्टेन हो रही हैं, तो मॉर्फिन होता है, कोडिन होता है और थीबेन होता है। चलिए पहली बात तो मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, गांजा ये कैनाबिस सटाइवा से प्राप्त होता है। हेरोइन की बात करते हैं और चरस की बात कर लो, चरस की बात कर लेते हैं, चरस भी गांजा से ही, ये भी, अ, पापा, ये भी आपके इस <clears throat> गांजा से प्रोवाइड हो रहा है, जहाँ से गांजा मिल रहा है, कैनाबिस से मिल रहा है, वहीं से आपको चरस भी मिल रहा है। कोकेन की बात करें तो कोकेन आपको कोका लीफ से मिल रहा है, तो ये भी अलग हो जाएगा। इन तीनों का बायोलॉजिकल सोर्स ही अलग है। बट अगर मैं हेरोइन की बात करता हूं तो मॉर्फिन में अगर डाइसिटाइल फॉर्म अगर उसकी बात करें, मॉर्फिन का डाइसिटाइल फॉर्म अगर हम बात करते हैं तो ये आपका हेरोइन कहलाता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। हेरोइन को ही क्या बोलते हैं, डाइसिटाइल मॉर्फिन। बाकी गांजा आपका अलग निकल गया, ठीक है, कैनाबिस सटाइवा से निकाला जा रहा है, चरस आपका कैनाबिस सटाइवा से निकाला जा रहा है, कोकेन आपका कोका प्लांट से निकाल रहे हैं, कोका लीव्स का यूज़ करके निकाल रहे हैं। तो इन सभी का बायोलॉजिकल सोर्स बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान में रखते हुए चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the objective of the NDPS act. चलो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है बताएँगे। To consolidate and amend the law relating to narcotic drugs, ठीक है, मतलब नारकोटिक ड्रग्स के रिगार्डिंग किसी भी तरीके का कोई नियम बनता है तो उससे अच्छे तरीके से रेगुलेट करवाना, साथ ही साथ अगर उसमें किसी तरीके का कोई अपडेशन होता है यानी अमेंडमेंट होता है तो उस पर भी काम करना। अगला क्या बोलते हैं, to make stringent provision for the control and regulation of the operation related to narcotics, मतलब नारकोटिक्स दवाइयों इनके रिगार्डिंग हमें प्रॉपर तरीके से सारी चीज़ें रेगुलेट करवानी है, सारी चीज़ें हमें यहाँ पर कंट्रोल करना है। सब जो भी इनका इनके रिगार्डिंग किसी भी तरीके का काम हो रहा है, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, कल्टीवेशन हो रहा है, प्रोसेसिंग हो रहा है, सेल हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन, इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहा है, उन सभी चीज़ों को हमें कंट्रोल्ड वे पर करना है और अच्छे तरीके से वो रेगुलेट हो सकें, इस पर हमें ध्यान देना है। अगला क्या बोला है कि ये दोनों ही इनके ऑब्जेक्टिव रहेंगे, मतलब बोथ ए एंड बी रहेंगे, और यहाँ पर ऑल ऑफ द अबव आ रहा है। चलो क्या निकल जाएगा जी यहाँ पर आपके लिए करेक्ट आंसर, ये सभी हो जाते हैं, ठीक है, इनका काम यहाँ पर भी आ जाएगा, इनका काम यहाँ पर भी आ जाएगा, तो आपका करेक्ट आंसर निकल जाएगा जी बोथ ए एंड बी, दोनों ही तरीके का, मतलब इसे प्रॉपर तरीके से रेगुलेट भी करवाना है, साथ ही साथ अगर यहाँ किसी तरीके का कोई अमेंडमेंट हो रहा है, किसी तरीके का सुधार हो रहा है, तो इसको भी कंट्रोल करना, इस पर भी काम करने का ये इनकी जवाबदारी रहती है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। As per the schedule M the permitted limit of the solid content in water for injection is. अगर मैं बात करता हूँ शेड्यूल एम, तो शेड्यूल एम में क्या आता है जी, फैक्ट्री प्रीमाइसेस, ठीक है, किसी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री में कौन-कौन से प्रीमाइसेस, कौन-कौन से इक्विपमेंट्स होने चाहिए, इसका जानकारी आपको शेड्यूल एम के तहत मिलता है। अगर मैं इसकी अगर मैं इसके बाद में बात करता हूं तो वाटर फॉर इंजेक्शन, ठीक है, अगर वाटर फॉर इंजेक्शन बना रहे हो तो सॉलिड कंटेंट कितना होना चाहिए आपके पास, वन मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल, ठीक है, हंड्रेड एम एल में एक मिलीग्राम सॉलिड कंटेंट होना चाहिए। वन ग्राम पर हंड्रेड एम एल, एक ग्राम बोला है, इसके पहले एक मिलीग्राम, अभी एक ग्राम बोल रहा है। टेन ग्राम, दस ग्राम होना चाहिए सौ मिलीग्राम, सौ मिलीलीटर में, या दस मिलीग्राम होना चाहिए दस मिलीलीटर में। चलो जरा से ये सोचकर देखिएगा, हम वाटर फॉर इंजेक्शन बना रहे हैं ऐसे जिसे हम पेरेंटरली यूज करेंगे, तो पेरेंटरली यूज कर रहे हैं जी, अगर सॉलिड कंटेंट ज़्यादा होगा तो पेशेंट को एडमिनिस्ट्रेशन के समय दर्द सबसे ज़्यादा होगा, तो हमें कोशिश ये करना है कि सॉलिड कंटेंट कम से कम रहे, ठीक है। सबसे कम आपको कहाँ पर देखने को मिल रहा है, 100 मिलीग्राम में मात्र और मात्र 100 मिलीलीटर में मात्र और मात्र एक मिलीग्राम सॉलिड कंटेंट, ये वाले ऑप्शन में, ठीक है, ये आपके लिए करेक्ट निकलेगा। मात्र और मात्र एक मिलीग्राम सॉलिड कंटेंट कितने में प्रेजेंट है जी, 100 एम एल वाटर में। इतने 100 एम एल वाटर में मात्र 1 मिलीग्राम मात्र, ठीक है, समझ के चलना। तो बहुत ही कम सॉलिड कंटेंट हमें यहाँ पर लेते हुए चलना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, application to import the drug for purpose of examination, test और analysis shall be made in. चलिए अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ कि जी हाँ, हमें क्या, हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, हमें यहाँ लेकर आना है एक, हम किसी मेडिसिन को, किसी ड्रग को हम बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं, दूसरे देश से इंपोर्ट करके इंडिया में ला रहे हैं ताकि हम उसका टेस्ट कर सकें, उस पर एनालिसिस कर सकें। तो यहाँ पर याद रखेंगे ये एकमात्र यही एक ऐसा फॉर्म नंबर है जहाँ पर आपको माइनस करना है, ध्यान से सुनना, बाकी सब जगह आपको प्लस करना है। जैसे अगर मैं बात करता हूँ इसके लिए आप 12 नंबर फॉर्म में आप एप्लीकेशन करेंगे, एप्लीकेशन करेंगे और आपको लाइसेंस मिलेगा 11 नंबर फॉर्म नंबर में, ठीक है, लाइसेंस मिला जी 11 में, माइनस वन आपने आपको करना है, ऐसे आपको याद करना है। वहीं अगर मैं बात करता हूं, जैसे अगर आप अदर देन सी, सी वन और एक्स लेकर आ रहे हैं तो वहां पर आपको 8 नंबर में एप्लीकेशन करना है और 10 नंबर में आपको अप्रूवल मिलेगा। तो यहाँ पर आपने प्लस टू किया। चलो मैं एक इसके एक्सप्लेनेशन के हिसाब से आपको समझाता हूँ। करेक्ट आंसर आपका 12 फॉर्म नंबर 12 निकलेगा। यहाँ अगर मैं बात करते हैं, देखिएगा अगर सी सी वन अगर इन ड्रग्स को आप लेकर आ रहे हैं तो 8 नंबर के तहत आप अप्लाई करेंगे तो प्लस टू कर देंगे तो 10 नंबर में आपको यहाँ पर अप्रूवल मिलेगा। याद करने का तरीका। और शेड्यूल एक्स अगर आप लेकर आ रहे हैं तो यहाँ पर एडवांस होता है शेड्यूल एक्स, तो यहाँ पर आपको एट ए लगा देना है और यहाँ पर प्लस टेन ए हो जाएगा, ठीक है, प्लस टू जोड़ दिए टेन ए हो गया। अगर एग्जामिनेशन के लिए, टेस्टिंग के लिए लेकर आ रहे हैं तो 12 नंबर याद रखेंगे और एक माइनस करना है यहाँ पर तो 11 नंबर हो जाएगा। पर्सनल यूज के लिए लेकर आ रहे हैं तो पर्सनल किसी एक पर्सन को हम इंडिकेट करने के लिए वर्ड यूज करते हैं तो एक किस क्या जाता है जी, अल्फाबेटिकली एक का मतलब ए होता है। तो यहाँ पर ऐसे याद करना ट्वेल्व ए और ट्वेल्व बी के अंदर आपको अप्रूवल यहाँ पर मिल रहा है, बस बी लगा देना है। अगर किसी हॉस्पिटल में अगर आप डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए लेकर आ रहे हैं तो ट्वेल्व डबल ए लगा देना, ठीक है, ट्वेल्व डबल ए लगा देना। ये आपका फॉर्म नंबर इंपोर्ट के लिए हो जाएगा जी। ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, फॉर्म नंबर क्वेश्चन बनते हैं। Which resin is obtained from the Indian hemp plant? Indian hemp plant से क्या निकाला जाता है आपको बताना है। भांग निकालते हैं, ओपियम, कोडिन या चरस निकालते हैं। रेजिनियस पार्ट क्या होता है जी?
कैनाबिस सटाइवा का रेजिनियस पार्ट कहलाता है क्या? चरस। जी हाँ, जो फ्लावरिंग टॉप्स, फ्रूटिंग टॉप्स को कपड़े से इस तरीके से रगड़ के बाहर निकाला जाता है, वहां पर जो रेजिनियस पार्ट जो प्रेजेंट रहता है उसे चरस बोलते हैं। चरस, हजीस, हजीस ऑयल, लिक्विड हजीस के नाम से भी जाना जाता है। सबसे ज़्यादा नशीला होता है। हम अगर पूरे हम कैनाबिस सटाइवा की बात करें तो सबसे ज़्यादा नशीला पदार्थ चरस ही होता है, ठीक है। चलो, रेजिन पार्ट होता है, नेचर रेजिन रहता है, याद रखेंगे। एनडीपीएस एक्ट की बात करते हैं, 1985 provides licence system to regulate which of the following of the narcotic and psychotropic substance. मतलब देखिए, इस, इस एक्ट के तहत अगर आपको लाइसेंस मिल रहा है तो आप इस लाइसेंस के बेसिस पर आप नारकोटिक एंड साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस के साथ क्या-क्या कर सकते हैं, किस बात की अनुमति आपको मिलती है। पहला, मैन्युफैक्चरिंग करने का, आपको उन्हें मैन्युफैक्चर करने का, फैक्ट्री में लेकर आप उसे प्रोसेस कर रहे हैं, मैन्युफैक्चर करने का आपको नियम, आपको यहाँ पर परमिशन मिल रहा है। कल्टीवेशन का, कि आप उसे खेतों में जगा सकते हैं, उसकी आप खेती कर सकते हैं, इसका परमिशन मिल रहा है। ट्रांसपोर्टेशन का, एक जगह से दूसरे जगह तक आप उसे लेकर जा सकते हैं, इसकी अनुमति मिल रही है, या ये सभी हो जाएगा। चलिए यहां पर करेक्ट आंसर निकलेगा जी ऑल ऑफ द अबव। कैसे देखिएगा, जैसे बात किया हमने कि आपको अगर ओपियम का खेती करना है, ठीक है, ओपियम का, अफीम की खेती होती है अधिकतर अफगानिस्तान वाले जगह में, अधिकतर ओपियम की खेती होती है, ठीक है। तो ओपियम की खेती किया तो इसके लिए आपको परमिशन मिल गया कल्टीवेशन का। फिर आपको इसका मैन्युफैक्चरिंग, मतलब जो आपके, आप यहाँ से इसका गम एक्सट्रैक्ट निकालेंगे, इसे जाकर आप फैक्ट्री में इस पर काम कर सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करके इसके प्रोडक्ट बना सकते हैं, इसके डेरिवेटिव्स बना सकते हैं, इसकी भी परमिशन मिल रही है। साथ ही साथ अब आपने बना लिया और एक जगह से दूसरे जगह आपको इसे बेचने जाना है, लेकर जाना है, तो डिस्ट्रीब्यूशन का भी परमिशन आपको मिल रहा है, ठीक है। लाइसेंस के अंतर्गत ये तीनों ही चीजें आप कर सकते हैं। ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर करेक्ट आंसर निकल जाएगा जी। चलो ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देख लो क्या निकल कर आ रहा है। एनडीपीएस कंसल्टिव कमेटी, इसमें कितने मेंबर्स होते हैं? 15 मेंबर होते हैं, 10 होते हैं, 20 होते हैं या 25 मेंबर होंगे? कितने मेंबर होते हैं? तो देखना एनडीपीएस को बनाता कौन है? एनडीपीएस इस पूरे कमेटी को, इस कंसल्टिव कमेटी को बनाने का काम रहता है जी आपका केंद्र सरकार का, सेंट्रल गवर्नमेंट। यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं रहता। तो कितने मेंबर्स कुल मिलाकर 20 मेंबर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। कंसल्टिव कमेटी में 20 मेंबर से कम नहीं होने चाहिए, यहाँ पर ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the first conviction for illegal import और एक्सपोर्ट इन नारकोटिक ड्रग्स। अगर आपने भारत देश में इलीगल तरीके से अगर आपने, अ, यहाँ पर नारकोटिक ड्रग्स को या साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस को अगर आपने इलीगल तरीके से गैर कानूनी तौर पर अगर आपने इंपोर्ट किया या अगर भारत देश से बाहर बेचने की कोशिश की, यानी जिसे हम इन लोकल लैंग्वेज स्मगलिंग बोलते हैं, अगर आपने स्मगलिंग किया इनका तो आपको किस तरीके का आपके साथ पनिशमेंट हो सकता है। पहला तो आपको सजा हो सकती है, 10 साल की सजा हो सकती है, या फाइन देना पड़ेगा 1 लाख रुपए का, या दूसरा ऑप्शन 3 साल की सजा और आपको 1 लाख रुपए का फाइन देना पड़ेगा, 15 साल की सजा या 2 लाख रुपए का फाइन और 3 साल की सजा के साथ 1 लाख का यहाँ पर फाइन हो सकता है। चलो, या इसमें दोनों ही हो सकता है या इसमें दोनों में से कोई सा एक हो सकता है। एंड और, और दोनों को ध्यान रखना है ना, क्वेश्चन को यही आपको घुमा सकता है। चलिए अब देखेंगे एनडीपीएस बहुत ही खतरनाक होता है जी। अगर कस्टम ऑफिसर ने आपको एयरपोर्ट में या सी पोर्ट में अगर पकड़ लिया नारकोटिक्स के साथ, तब बहुत लंबा बिल बनता है और कम से कम 10 साल की सज़ा, अगर आपने पहली बार ये गलती की है 10 साल की सज़ा हो सकती है, या तो 1 लाख रुपए का फाइन आपको देना पड़ेगा जी, है ना। बहुत ही, अ, ऐसा है, बहुत ही हाईलाइटेड है। अगर यहाँ पर पकड़ा है तो अच्छा खासा आपके, आपके ऊपर जुर्माना अच्छा खासा बन सकता है। बाकी सभी एक्ट में कम पैसे में बात हो जाता है, कम पैसे में आप छूट जाओगे, लेकिन यहाँ अगर पकड़ा है नारकोटिक्स के द्वारा तब तो बहुत लंबे से जाते हैं, ठीक है। चलो पहले कन्विक्शन और सेकंड कन्विक्शन में क्या हुआ जी, और बढ़ गया 15 साल, या तो तीन, या तो 30 साल, या तो 15 साल और 2 लाख रुपए का आपको यहाँ पर फीस भी देना पड़ेगा, आपको यहाँ पर पेनल्टी भी पे करना पड़ेगा, ठीक है। चलो, drug inspector is appointed as per the provision of, drug inspector को किस एक्ट के तहत हम अपॉइंट किया जाता है, इनका अपॉइंटमेंट किसके, किस एक्ट के अंदर होता है, फार्मेसी एक्ट के अंदर हो रहा है, ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अंदर हो रहा है, ड्रग इंस्पेक्टर एक्ट के अंदर होता है, या एनडीपीएस एक्ट के अंतर्गत होता है। चलिए, इनका अपॉइंटमेंट कहां पर होता है जी, आपका ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत 21 नंबर, ठीक है, इनका सेक्शन नंबर 21 के अंतर्गत अपॉइंटमेंट होता है। सेक्शन नंबर 22 के अंतर्गत इन्हें पावर दिया जाता है और 23 के अंतर्गत इनका प्रोसीजर फॉलो होता है। ये तीनों ही पार्ट याद रखना, ड्रग इंस्पेक्टर से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट बनता है। 21 में अपॉइंटमेंट, 22 में पावर और 23 में क्या होता है जी, इनका प्रोसीजर होता है, 23 में प्रोटोकॉल होता है, ध्यान रखेंगे। अगला देखते हैं, for the cultivation of opium in specific area and plots licence are issued by, ठीक है, अगर आपको ओपियम की खेती करने के लिए अगर आपको सरकार ने, गवर्नमेंट ने अगर आपको परमिशन दिया है, ठीक है, तो ये कौन है वो पर्सन जो आपको परमिशन देता है, जो आपको लाइसेंस इशू करता है कि हाँ आप इस पर्टिकुलर एरिया में आप ओपियम के, अफीम की आप खेती कर सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट ओपियम ऑफिसर आपको परमिशन देता है, स्टेट गवर्नमेंट परमिशन देता है, नारकोटिक वेलफेयर अथॉरिटी देता है, या इनमें से कोई भी नहीं।
किसके पास ये पावर रहता है जी? तो district officer, district opium officer के पास ये पावर रहता है। साथ ही साथ ये एक पर्सन भी अपॉइंट करेगा जिसे लंबरदार बोलते हैं, ठीक है। लंबरदार को अपॉइंट करता है कि भैया वहां पर ओपियम की खेती होनी है, आप, आप लीड करोगे, किसी भी तरीके का वहां पर लेन देन होगा, सारा का सारा जवाबदारी आपका होगा। सारे डिटेल्स मैं आपसे पूछूंगा, कितनी बीज लगाए, कितना प्रोडक्टिविटी हमें मिला, ये सभी सारा डिटेल्स कौन किसे देना पड़ेगा जी? लंबरदार को देना पड़ेगा। तो कौन इसे अपॉइंट कर रहा है? तो डिस्ट्रिक्ट ओपियम ऑफिसर ये अपॉइंट करता है, ठीक है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देख लो जी, क्या बोलता है, application for licence, licence to manufacture, licence to manufacture for the purpose of examination, test और एनालिसिस, ठीक है। अगर हम किसी ड्रग को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं किस चीज़ के लिए, किस पर्पस के लिए, तो उसके एग्जामिनेशन के लिए, उसके टेस्ट के लिए, उसके एनालिसिस के लिए कर रहे हैं, तो यहाँ पर एप्लीकेशन हमें कौन से एप्लीकेशन, अगर लाइसेंस के लिए हमें एप्लीकेशन चाहिए तो कौन सा फॉर्म नंबर के तहत किया जाएगा? फॉर्म नंबर 30, 29, 24 या 25। चलो यहां पर भी ध्यान रखेंगे जी, हम टेस्टिंग की बात कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहे हैं, तो फॉर्म नंबर 30 के तहत अपन एप्लीकेशन करेंगे। और फिर से बता देना चाहता हूं, क्योंकि हम यहां पर टेस्ट की बात कर रहे हैं, तो जब भी एप्लीकेशन के बाद अप्रूवल मिलेगा तो माइनस वन लगा के याद करना, 29 नंबर पर आपको यहां पर मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपको फॉर्म नंबर अच्छे तरीके से करना है तो यहीं पर आपको ऊपर में I card देखने को मिल जाएगा, कार्ड सजेशन मिल रहा है एक वीडियो का, जाकर देख लेना फॉर्म नंबर इजी ट्रिक, और वहां से आप सारे के सारे फॉर्म नंबर्स आसान तरीके से याद कर सकते हो। ये मेरी गारंटी है कि अगर आप एक बार आपने उसे अच्छे तरीके से देखा, नोट्स प्रिपेयर किया, तो आप फॉर्म नंबर कभी भी नहीं भूलोगे, क्योंकि बहुत आसान तरीके से चीज़ों को मैंने वहां पर आपको बताया है। चलिए जाकर जरूर से एक बार देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ऐसा ही पूरा, ऐसा ही पूरा ट्रिक बताते हुए मैंने वहां पर एक्सप्लेन किया है, एक बार जरूर से देखेंगे जी। अगला देखते हैं क्या बोल रहा है। Which body elects a pharmacologist to serve as a member of the drug technical advisory board? ठीक है, कौन इसे सिलेक्ट करता है? Indian Council of Medical Research ICMR, Central Medical Association CMA, Indian Pharmaceutical Association IPA या Central Drug Laboratory CDL Kolkata. कौन है जी फार्माकोलॉजिस्ट को अपॉइंट करने वाला पर्सन कौन है? आईसीएमआर दिल्ली, आईसीएमआर याद रखेंगे, Indian Council of Medical Research Delhi, ये इन्हें अपॉइंट करता है फार्माकोलॉजिस्ट को डीटीएबी के मेंबर के तौर पर। देखते हुए चलना, ठीक है, कितने मेंबर रहते हैं तो एक पर्सन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, according to NDPS act cultivation coca plant और gathering any portion of the coca plant is termed as, मतलब अगर आपने कल्टीवेट किया कोका प्लांट को, अगर आपने अपने खेतों में लगाया, या अगर आप किसी वेयर हाउस में या आपने किसी एरिया में अगर आपने उसे स्टॉक करके रख दिया, छुपा के रख दिया, गैदर करके रख दिया एक, एक लंबे समय तक, तो इसे क्या बोला जाएगा? प्रोडक्शन बोलते हैं, इलिटिक ट्रैफिक बोलेंगे, प्रिपरेशन बोलते हैं, या मैन्युफैक्चर के नाम से जाना जाएगा जी। चलिए यहाँ पर मैं बात करता हूं, अगर आपने उसे गैदर किया एक जगह में, अगर आपने उसे रखने की कोशिश की, अगर आपने उसे स्टॉक करने की कोशिश की, तो यहाँ पर इससे हम डिनोट करते हैं इलिटिक ट्रैफिक के तौर पर। जैसे कभी आप ट्रैवल करते रहते हो और लंबा जाम हो जाता है, तो अब लंबा जाम हो गया, ट्रैफिक सिग्नल है, तो आप जहाँ पर हो वहीं पर आपको कुछ देर तक खड़ा होना पड़ता है। और हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर ट्रैफिक लाइट है तो यहाँ बहुत सारी गाड़ियाँ आपस में गैदर हो गई हैं, आपस में गाड़ियाँ रुक गई हैं, ऐसे याद करना, ठीक है। तो क्यों रुक गई हैं जी? क्योंकि सामने ट्रैफिक लाइट लगा हुआ है, लाल सिग्नल है, स्टॉप का सिग्नल है, आगे नहीं बढ़ सकते हो, इसे अपन ट्रैफिक बोलेंगे, ये ट्रैफिक जाम हो गया। तो सेम वैसे याद रखना, इलिटिक ट्रैफिक वर्ड यूज करते हैं अगर आपने गैदर किया, अगर आपने उनका कल्टिवेशन किया, ये रिमेंबर करेंगे जी, बिल्कुल, है ना। इजी ट्रिक लगाते हुए याद करना तो सब कुछ रिमेंबर हो जाएगा आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द टैबलेट और capsule drug specified in schedule X, schedule X मतलब डेंजरियस ड्रग, ऐसे ड्रग जिसका आपको आदत लग सकता है, नारकोटिक ड्रग्स यहाँ पर आते हैं, can be marked in packaging not exceeding, मतलब अगर मैं बात करता हूं, अगर इसका एक टैबलेट का बॉक्स पूरा बन रहा है, ठीक है, छोटी छोटी वहां पर 10-10 टैबलेट के जो रहते हैं स्ट्रिप, उसके साथ साथ जब पूरा उनका बॉक्स बनता है तो इस पूरे बॉक्स में मैक्सिमम कितने टैबलेट होने चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए शेड्यूल एक्स वाले ड्रग अगर हम लेकर चल रहे हैं तो। चलो मैक्सिमम कितने, 20 यूनिट्स डोज, मतलब, अ, 200 यूनिट डोज मतलब 200 टैबलेट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 150 टैबलेट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 100 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ढाई सौ, ढाई सौ टैबलेट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। चलो बताना, ठीक है। आप डॉक्टर के पास गए, आपको उसने कोई सा ऐसा ड्रग लिखा जो शेड्यूल एक्स के अंदर आ रहा है, आप गए मेडिकल शॉप, आपने पूरी डिब्बी, आपने पूरा बॉक्स उसका खरीदा। मैं सिर्फ एक स्ट्रिप की नहीं बात कर रहा हूँ, यहाँ पर मानकर चलो 10 स्ट्रिप है, 1 2 3 ऐसे करके 10 स्ट्रिप है, और एक स्ट्रिप के अंदर 10 टैबलेट्स, और 10 टैबलेट्स इंटू 10 स्ट्रिप कितने हो गए जी, 100, 100 से ज़्यादा नहीं, एक बॉक्स में 100 से ज़्यादा स्ट्रिप, 100 से ज़्यादा टैबलेट नहीं आ सकते हैं, ये क्लियर करना, ठीक है, ये नियम है इसका, अगर शेड्यूल एक्स उसमें कंटेन करता है तो। चलो ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा हैबिट फॉर्मिंग है, अगर इससे ज़्यादा किसी को मिल गया तो किसी पर्सन की जान भी जा सकती है, खतरनाक हो सकता है उसके लिए। अगला क्वेश्चन देखो, कोका, ओपियम, हेम्प, इनकी बात करो, ये किसके अंदर आते हैं? डेंजरियस ड्रग के अंदर आते हैं, पॉइजनस ड्रग के अंदर आते हैं, ड्रग एंड कॉस्मेटिक के अंदर आते हैं, या इनमें से कोई सा भी नहीं। क्या हुआ जी, ये सभी हैबिट फॉर्मिंग ड्रग हैं, ठीक है। हेम्प, हेम्प यानी चरस, ठीक है, ये गांजे, यह ये कैनबिस सटाइवा से बिलोंग करता है। ओपियम की बात करते हैं, ये भी आपका पापावर सोमनीफेरम से ऑब्टेन किया जाता है। कोका की बात करते हैं, ये भी कोका लीफ से ऑब्टेन किया जाता है। ये सभी के सभी क्या होते हैं जी, हानिकारक होते हैं क्योंकि इनकी आदत लग सकती है, नशीले पदार्थ होते हैं, इसलिए इन्हें डेंजरियस ड्रग एक्ट के तहत माना जाता है। और अगर यहीं पर बोला जाएगा नारकोटिक ड्रग्स, है ना, narcotic drug and psychotropic substance, तो ये भी आपके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चाहे पॉइजन रहे चाहे नारकोटिक्स रहे, आपको करेक्ट आंसर यहाँ पर चलते हुए चलना है, ठीक है। डेंजरियस और नारकोटिक्स में चलेंगे जी, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लो क्या बोल रहा है यहाँ पर, कीपिंग द फॉल्स अकाउंट और making false statement under narcotic drug and psychotropic substance, ठीक है, इज पनिशेबल विथ, मतलब मानकर चलिएगा अगर आपने क्या किया एनडीपीएस के तहत जो भी आपके पास प्रोडक्ट है, चाहे वो ओपियम रहे, हेम्प रहे, किसी भी तरीके का कोका रहता है, अगर आपने उसका गलत डॉक्यूमेंटेशन किया, मतलब अगर आपने फर्जी फाइल बनाई, आप गवर्नमेंट को कुछ और दिखा रहे हैं कुछ छुपा रहे हैं, इस कंडीशन में आपको किस तरीके का सजा मिल सकता है। एक साल का सजा या फाइन होगा, या तो दोनों ही हो सकता है। दो साल का सजा या तो फाइन या तो दोनों ही होगा। फिर बात करते हैं तीन साल की सजा या फाइन या दोनों ही हो सकता है। पाँच साल का सजा या फाइन या दोनों ही आपको देखने को मिलेगा। ये कंडीशन अगर करते हैं जी तो बता रहा हूँ तीन साल की सजा या तो फाइन या तो दोनों ही आपके साथ हो सकता है। ये इम्प्रिजनमेंट की बात करते हैं, ये पनिशेबल की पनिशमेंट की बात करते हैं जी। तो इंपॉर्टेंट रहेगा इन सभी क्वेश्चंस को जरूर से रिमेंबर करते हुए चलना, और जो फॉर्म नंबर मैंने बोला वो जाकर क्रॉस चेक करना, इसके प्रीवियस वीडियोस को देखना और रेगुलर बेसिस पर इन सभी वीडियोस को वॉच करते रहना। प्लेलिस्ट क्रिएट हो चुकी है, प्लेलिस्ट को भी जाकर अभी यहाँ आप क्लिक करके देख सकते हैं, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है। चलिए thank you all of you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट MCQs के साथ। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you once again.